नमस्कार दोस्तों, Bar to Bench Academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश Panchayat raj अधिनियम उन्नीस की section 12D, 12E, 12F and 12G के संदर्भ में। दोस्तों, section 12D disputes pertaining to the election of sarpanch और सहायक सरपंच, यानी कि सरपंच या सहायक सरपंच के निर्वाचन के संबंध में विवादों के संदर्भ में प्रावधान करती है कि अगर सरपंच या सहायक सरपंच का जो इलेक्शन हो रहा है उसमें विवाद होता है तो क्या होगा। तो इस धारा को हम पहले बेयर एक्ट से पढ़ लेते हैं। अगर आप लोगों ने अपने बेयर एक्ट नहीं खोले हैं तो कृपया बेयर एक्ट खोल लीजिए। इसे पढ़ते हैं। इसमें कह रहा है कि धारा बारह गा के उपबंध यथा आवश्यक परिवर्तनों सहित ग्राम Panchayat के रूप में या न्याय Panchayat के सरपंच या सहायक सरपंच के रूप में किसी व्यक्ति के निर्वाचन पर लागू होंगे। तो दोस्तों, इसमें खाली ये बात कह रहा है कि जो धारा बारह गा है सेक्शन ट्वेल्व सी, वो जो है ग्राम Panchayat के रूप में या न्याय Panchayat के सरपंच या सहायक सरपंच के रूप में किसी व्यक्ति के निर्वाचन पर लागू होगी। तो आपको इसमें केवल सेक्शन ट्वेल्व सी याद रखना है। आगे आते हैं section twelve E, oath of office, पद की शपथ। इसमें कह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति धारा ग्यारह का, धारा बारह, धारा तैतालीस या धारा चवालीस में अभिदिष्ट किसी पद पर आसीन होने के पूर्व ऐसे प्राधिकारी के समक्ष जिसे नियत किया जाए, नियत प्रपत्र में शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा और उस पर हस्ताक्षर करेगा। तो दोस्तों, इसमें यह कहना चाह रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति जो इन इन सेक्शंस में अपॉइंट होगा, जैसे धारा ग्यारह का में प्रधान है, बारह में ग्राम Panchayat के संदर्भ में है, तैंतालीस में पंचों के संदर्भ में प्रावधान किया गया है, धारा चवालीस में सरपंच और सहायक सरपंच के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। तो ये तो आपको पता ही है। तो संक्षेप में कहें तो प्रत्येक व्यक्ति जो किसी पद पर आसीन होगा तो आसीन होने के पहले उस प्राधिकारी के समक्ष शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा या उस पर हस्ताक्षर करेगा। मतलब इसमें शपथ का प्रावधान किया गया है कि जो भी व्यक्ति किसी पद पर आसीन होगा तो वह पहले शपथ लेगा। आगे उपधारा दो में कह रहे हैं कि किसी ऐसे सदस्य के संबंध में जो यथापूर्वोक्त शपथ लेने या प्रतिज्ञान करने और हस्ताक्षर करने से अस्वीकार करे या अन्य प्रकार से इनकार करे, यह समझा जाएगा कि उसने पद को तत्क्षण रिक्त कर दिया है।
मतलब अगर कोई व्यक्ति शपथ लेने से इनकार कर देता है तो फिर यह माना जाएगा कि वो उस पद पर रह, बने रहने का इच्छुक नहीं है और उसने उस पद से अपना स्थान रिक्त कर दिया है। आगे आते हैं सेक्शन 12 एफ पर। इसमें रेजिग्नेशन के संदर्भ में प्रावधान किया गया है। इसमें कह रहा है कि ग्राम Panchayat का प्रधान या कोई सदस्य ऐसे प्राधिकारी को जो नियत किया जाए संबोधित स्वयं हस्ताक्षरित पत्र द्वारा अपना पद त्याग कर सकता है और तदुपरांत उसका पद रिक्त हो जाएगा। मतलब अगर कोई प्रधान है या सदस्य है और वह अपना पद त्याग करना चाहता है, रिजाइन करना चाहता है, तो वो क्या करेगा कि एक लेटर लिखेगा और उस पर अपने हस्ताक्षर करेगा और ऐसे प्राधिकारी को दे देगा जो नियत इस नियत किया जाए, तो उसका पद जो है रिक्त हो जाएगा, मतलब अपना इस्तीफा दे देगा। आगे दोस्तों सेक्शन 12 जी, ये उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या 9 सन उन्नीस सौ चौरानवे की धारा 26 के द्वारा लोपित कर दी गई है, यानी कि डिलीटेड कर दी गई है। तो ये ऐतिहासिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकती है, लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से अब इसका कोई महत्व नहीं है। अब एक बार हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं। देखिए हमने पढ़ा सेक्शन 12 डी, ई, एफ और जी। 12 डी में डिस्प्यूट्स के संदर्भ में प्रावधान किया गया है, disputes pertaining to the election of sarpanch और सहायक सरपंच। तो इसमें ये कह रहे हैं कि सेक्शन 12 सी लागू होगी, इतना आपको ध्यान रखना है। सेक्शन 12 ई में ओथ के संदर्भ में प्रावधान किया गया है, शपथ के संदर्भ में, कि जो भी व्यक्ति अपॉइंट होंगे सेक्शन 11 का में, 12 में, 43, 44 में, तो अपने पद पर आसीन होने से पहले वो शपथ ग्रहण करेंगे। और अगर कोई इनमें से शपथ ग्रहण नहीं करता है, मना कर देता है शपथ लेने से, तो फिर ये माना जाएगा कि उसने उस पद को रिक्त कर दिया है। ऐसे ही सेक्शन 12 एफ है, वो रेजिग्नेशन के संदर्भ में प्रावधान करती है कि अगर कोई व्यक्ति रिजाइन करना चाहता है तो वो राइटिंग में, लिखित में एक पत्र जो है ऐसे प्राधिकारी को देगा जो नियत किया जाए और रिजाइन कर देगा, तो उसका पद रिक्त हो जाएगा। और सेक्शन 12 जी ये डिलीटेड कर दी गई है। धन्यवाद।